हेलो गाइस तो welcome to my Khufiya Tech channel. तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर आज हम लोग देखने वाले Facebook account permanently delete किस तरह से किया जाता है। दोस्तों क्या होता है, जब भी दोस्तों हम लोग तीन चार अकाउंट बनाते हैं, मल्टीपल अकाउंट हमारे फेसबुक के होते हैं, तो दोस्तों कोई अकाउंट हमें यहाँ पर परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं, कोई भी वजह से आप लोग यहाँ पर फेसबुक अकाउंट बना लेते हो, लेकिन दोस्तों उसे डिलीट करने का एक तरीका होता है। तो किस तरह से दोस्तों ये परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं, तो चलिए दोस्तों यहाँ पर अभी हम लोग देख लेते हैं किस तरह से आप लोगों को permanently Facebook account delete करना है। सिंपल दोस्तों यहाँ पर देखिए फेसबुक एप्लीकेशन मैंने यहाँ पर ओपन करके लिया हूँ और सिंपल ओपन करने के बाद आप लोग देख रहे हैं कॉर्नर में एक थ्री लाइन यहाँ पर दिखाई देता है। तो सिंपल क्या करना है, उस थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करके ले लेना है। चलिए मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पर। तो सिंपल दोस्तों यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ पर नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल करना है और देखिए एक ऑप्शन यहाँ पर देखने मिलता है सेटिंग एंड प्राइवेसी का। तो सिंपल क्या करना है, सेटिंग एंड प्राइवेसी के ऊपर हमें क्लिक करके ले लेना है। चलिए यहाँ से मैं सेटिंग एंड प्राइवेसी के ऊपर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे आपके ऑप्शन यहाँ पर ओपन हो जाते हैं, तो आपको नीचे में एक सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा। तो सिंपल क्या करना है, सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ले लेना है। चलिए यहाँ से मैं सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अभी दोस्तों क्या करना है आपको, यहाँ पर अकाउंट सेंटर का देखिए एक ऑप्शन यहाँ पर देखने मिलता है। तो सिंपल क्या करना है, उस अकाउंट सेंटर के ऊपर हमें क्लिक करके ले लेना है। चलिए क्लिक करता हूँ मैं अकाउंट सेंटर के ऊपर और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं एक ऑप्शन यहाँ पर देखने मिलता है पर्सनल डिटेल्स का। तो सिंपल दोस्तों क्या करना है, पर्सनल डिटेल्स के ऊपर क्लिक करना है हमें। चलिए यहाँ पर देखिए पर्सनल डिटेल्स है, सिंपल इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर लास्ट में हमें देखना है, लास्ट में एक ऑप्शन यहाँ पर देखने मिलता है अकाउंट ऑनरशिप एंड कंट्रोल। तो सिंपल क्या करना है, अकाउंट ऑनरशिप एंड कंट्रोल के ऊपर क्लिक करके ले लेना है। चलिए क्लिक करते हैं इसके ऊपर और यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आप लोग देख रहे हैं एक ऑप्शन यहाँ पर देखने मिलता है नीचे की तरफ लास्ट में डीएक्टिवेशन और डिलीशन। तो सिंपल दोस्तों हमें क्या करना है, डीएक्टिवेशन और डिलीशन के ऊपर क्लिक करके ले लेना है। चलिए इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद दोस्तों फेसबुक अकाउंट आपका दिखाई देगा। ये हमारा फेसबुक अकाउंट है, दो तीन अकाउंट भी आपका अगर ज्वाइंट होगा फेसबुक के साथ तो वो भी दिखाई देंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो भी फेसबुक अकाउंट आपको डिलीट करना है वो अकाउंट के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो जैसे कि यहाँ पर मुझे एक ही बता रहा है तो सिंपल मैं इसके ऊपर ही क्लिक करूँगा, यही अकाउंट मुझे डिलीट करना है। और यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख रहे हैं, यहाँ पर देखिए कुछ यहाँ पर ऑप्शन यहाँ पर आ रहा है डीएक्टिवेट अकाउंट। यहाँ पर मतलब आप लोग कुछ दिनों के लिए यहाँ पर डीएक्टिवेट अकाउंट कर सकते हो, एक महीना होता है तीस दिन। और नीचे देखिए डिलीट अकाउंट का अगर आप लोग चाहते हैं परमानेंटली डिलीट हो जाए मेरा अकाउंट, तो सिंपल नीचे वाला जो ऑप्शन है इसके ऊपर टिक करना है हमें, जैसे कि यहाँ पर मैंने किया भी। और यहाँ पर कंटिन्यू का एक ऑप्शन है नीचे की तरफ, सिंपल कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पर दोस्तों कोई भी यहाँ पर एक ऑप्शन हमें सिलेक्ट करके ले लेना है। तो चलिए यहाँ पर मैं सेकंड वाला क्लिक करता हूँ, I have privacy consent. तो सिंपल इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, कोई भी ऑप्शन पे आप लोग क्लिक कर देना, रीज़न देना है बस।
और सिंपल कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करके ले लेना है। चलिए कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर एक बार फिर से हमें कंटिन्यू का ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा है। सिंपल एक बार हमें फिर से कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करके ले लेना है। चलिए कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करता हूँ और देखिए दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन यहाँ पर अभी नीचे की तरफ यहाँ पर बताया जाएगा। देखिए डिले डीएक्टिवेट अकाउंट, और देखिए यहाँ से नीचे आप लोग देखेंगे तो गो टू एक्टिव लॉक, और यहाँ से डाउनलोड इन्फो, ट्रांसफ़र, यहाँ पर इन्फो, व्यू लिंक ऐप, मतलब दोस्तों ये सारे ऑप्शन है ना, जैसे कि आपका डेटा आपको फिर से वापस चाहिए तो देखिए यहाँ पर सेकंड वाला ऑप्शन है, यहाँ पर आपको थर्ड वाला ऑप्शन डाउनलोड इन्फॉर्मेशन, मतलब इसके जितने भी आपके फ़ोटो इमेज है वीडियो है वो आप लोग डाउनलोड कर सकते हो डिलीट करने से पहला। और यहाँ पर नीचे देखिए एक व्यू लिंक ऐप, मतलब कौन से ऐप पे यहाँ पर ये कनेक्ट है हमारा, आप लोग हटा सकते हो उससे। तो अगर चाहे तो दोस्तों आप लोग यहाँ से डायरेक्टली डिलीट करने के लिए कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर सकते हो एक बार फिर से। तो सिंपल हमें क्या करना है, सिंपल यहाँ से कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करते हैं हम लोग। चलिए यहाँ पर अभी दोस्तों आपका पासवर्ड देना है, तो चलिए मैं मेरा फेसबुक का पासवर्ड आपको याद नहीं है तो फॉरगेट पासवर्ड कर लेना, नीचे ऑप्शन है, अगर याद है तो पासवर्ड इंटर करके ले लेना। तो चलिए मैं मेरा पासवर्ड यहाँ पर इंटर करके ले लेता हूँ। तो सिंपल दोस्तों यहाँ पर मैंने मेरा पासवर्ड इंटर किया हूँ। अभी सिंपल हम लोग क्या करेंगे, कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। चलिए यहाँ से मैं कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करता हूँ और देखिए यहाँ पर अभी यहाँ पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। यहाँ पर देखिए 30 दिन का यहाँ पर लिखा है, 30 दिन तक आपका यहाँ पर अकाउंट को आपको ओपन नहीं करना है, ये अकाउंट आपका डिलीट हो जाएगा। ये देखिए नीचे ऑप्शन आ चुका है डिलीट अकाउंट का। लेकिन दोस्तों 30 दिन के अंदर अगर आप लोग अपना फेसबुक अकाउंट फिर से चाहते हैं कि मेरा फिर से अकाउंट वापस आ जाए तो 30 दिन के अंदर आप लोग ओपन कर देना आपका फेसबुक अकाउंट। तो ये एक बार अगर ओपन हो चुका हो, हो जाएगा तो आपका अकाउंट यहाँ पर डिलीट नहीं होगा। लेकिन 30 दिन के बाद में अगर आप लोग ओपन करना चाहते हो तो ये परमानेंटली अकाउंट आपका डिलीट हो जाएगा। इसलिए आप लोग का अगर माइंड चेंज होता है तो 30 दिन के अंदर आप लोग फिर से आप लोग अपना पासवर्ड इंटर करके अकाउंट जो भी फेसबुक का यूज़र नेम है वो इंटर करके आपका यहाँ पर फेसबुक अकाउंट फिर से आ सकता है। लेकिन 30 दिन के अंदर, 30 दिन के बाद में आपका अकाउंट यहाँ पर रिटर्न नहीं आने वाला है, तो परमानेंटली ये डिलीट हो जाएगा। तो चलिए हम लोग यहाँ से अभी डिलीट के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, डिलीट अकाउंट। तो चलिए डिलीट के ऊपर क्लिक किया हूँ मैंने और फाइनली दोस्तों हमारा अकाउंट यहाँ से डिलीट हो रहा है। ये देखिए यहाँ पे season expired please log in log in in again, मतलब दोस्तों यहाँ पर अगर आप बोल रहा है आपको अगर अकाउंट वापस लेना है तो फिर से आप लोग ले सकते हो। तो मैं फ़िलहाल यहाँ पर मुझे अकाउंट वापस नहीं लेना है, ये यहाँ से हट चुका है। आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर ये नीचे की तरफ जो अकाउंट बता रहा है मेरा, ये दोस्तों यहाँ पर ये अकाउंट परमानेंटली डिलीट हो चुका है। लेकिन ये अकाउंट मैं अगर यहाँ पर ओपन करता हूँ तीस दिन के अंदर तो दोस्तों मेरा फेसबुक अकाउंट फिर से वापस आ जाएगा। अगर आप लोग चाहते हैं परमानेंटली डिलीट हो जाए तो दोस्तों कोई आपको छेड़खानी नहीं करना है, ये अकाउंट परमानेंटली तीस दिन के बाद डिलीट हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो कैसी लगी बता देना, कमेंट में पसंद है लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।